हलो अवरिवान स्वागत है आप सभी का मेरे कीचेन में आज आपकी साथ शेयर करने वाली हूँ दो कटलेट की रेसिपी जो की आपको बहुत जादा पसंद आएगी आप इसे शाम की चाय के साथ ट्राइ कर सकते हैं चलिए देखते हैं मैंने किस तरीके से बनाया है वीडियो मुमफली को भूल लेंगे कि बाद मुमफली को निकाल लेंगे एक प्लेट में ताकि जल्दी से ठंडी हो जाए तो मैं ऐसे एक प्लेट में निकाल देती हूँ और यहां पर हमारी मुमफली ठंडी हो गई है तो इसे हलका हलका रगड़कर इसके चिलके डालेंगे या पिर रूख रूख करेंगे एक बार में लगातना रहाम लगा दानो ls बाक्य अम Śालए तो यहां पर मैंने दो किल रखा हुआ ही और आदा चम जब गरम करीब रो औरư हम दाल यह शालग नमक काला रवफ सबस्दाप tehdar एक चुधार चमच से थोड़ा सजादा, साथ में यहां पर ढाल देंगे लाल मिर्श पाउडर, और ये नहीं पर भुनाओवा जीरा भी डाल दिया है, दादा चमच और लाल मिर्श का पाउडर ढाल देते हैं, इसके साथ यहां पर ढाल देंगे बारी कटावा हराधनिया, औ कपे को एक पर जाते से उसके और के मिला लेना है दो इसमें फुट और कि अच्छे अर्द बिला लेगे तक यह बिल्कुल आठे की तरह स्मूथ सा गुनकर तयार हो जाए और यहां पर मैंने मिक्षर तयार कर लिया है हाथोंगे हम थोड़ा सा तील लगा लेंगे और जैसे भी funds कर देंगे यहां पर आप C palette बनाना चाहते हैं है उतना mixture लेखे इसे हम राउंड शेप जाएगा तो चलते हैं एने शैलो फ्राय करने की प्रोसस में तो बहुत ही कम तेल में से शैलो फ्राय करें गजाएं को I leah प्लट करेंगे एक तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद पलट करेंगे तरफ से डाल दिया है और पलट लेंगे तो यह हमारी टिक्या इक तरफ से प्राई हो चुकिया और इने पलट लेंगे और यह देखिए बहुत ही अच्छा सा कदर आ गया है फ्राई होने पर दूसरी तब से भी इतनी ही क्रिस्पी हो जाने तक हम फ्राई कर लेंगे और यहां पर सभी टिक्यां हमारी फ्राई हो चुकी है तो निकाल लेते हैं इसे एक प्लेट में तो यहां पर मैं इसे सर्फ कर लेती हूं लेजे फ्रेंड्स हमारी यह मूफली आलू और ओट्स की टिक्यां बनके तयार है तो इस तरीके से नाश्चा आप जरूर बनाए यह देखिए किता बढ़िया दिखाई दे रहा है उतना ही टेस्टी है और हेल्दी है और अब देख करते हैं पूहा और आलू के कट्लन थी तरह लाएह है पर यहांपर ढ़ना इसमीं आपिए गई पहे करीब दाली तू कपे करीब आई और दाल कर्थे बराद नहीं डिवर 15 मिनिंट के लिए ताकि अच्छे से फूल जाए यह पी आप एपोह पनीति है यह हो नापनी तीव पुरी तरीके से सूक चुका है तो इसमें भी पानी नहीं है तो इन पोहों को डाले एक बडे बोल में अगर आपके पोहों में पानी रह जाते हैं तो उसे चली में डाल के छान लें देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें दो कप पोहों में मैंने एक कप पानी डाला था मैं बड़े बोल में निकाल लिया है और इनको एक बर हम हाँ से मसल कर तयार करेंगे यहां पर इन पोहों को मैंने मसल लिया अच्छे तरीके से बिलकुल भी इसमें पानी नहीं है और यह बाइंड भी हो रहा है तो अब इसमें हम डालेंगे बाके सारी चीजें तो यहां पर मैं डाल रही हूँ एक कप के करीब आलू तो यह बॉयल आलू है जिसे मैंने मैश करके रखा है यह आलू इसमें डाल लेंगे साथ में डाल लेंगे एक बड़ा प्याज हरा धनिया और हरी मिर्च तो सभी चीजें इसमें एक सार डाल देंगे और इसमें डाल ले तो यह पाणिया है तो तो आपके लिए चैसे, मिला लेना है तो यह अच्छा मिला कर तेयार कर लेती है, बिल्कुल दो की आजाएगा यह यह पर मैंने मिक्षर को बहुत अच्छा से मिला लिया है और अब इसका लेंगे हम थोड़ा सा हिस्सा और इससे हम बनाएंगे टिकिया बहुत ही अराम से देखिए बैंड हो जा रहा है तो यह इस तरीके से रोल कर लेना है और हलके हाथों से इसे इसे प्रेस कर देंगे इस तरीके से अगर क्रेक्स पड़ रहे हैं साइडों में तो उसे कोई दिक्कत नहीं है क्रेक्स की वज़े से यह हमारी टिकिया और भी क्रिक्स भी बनेंगी तो एक टिक की बनके तयार हो गई है और सभी टिकिया बिल्कुल ऐसे ही बना के तयार कर लेंगे और सभी पोहे और आलू की टिकिया मैंने यह पर बना कर तयार कर ली है तो चलते हैं आगे के प्रोसेस में और गैस पर मैंने एक पैन रखा है इसमें मैंने फ्राइ करने के लिए तेल डाल दिया है तो एक एक करके तेल गरम हो जाने के बाद इसमें हम टिकिया डाल देंगे तो एक बर में जितनी आज है हम डाल देंगे पैन में और यहां पर यह टिक्यां में डाल दी है बाकी की मैं बाद में फ्राइ करूंगी और जब यह टिक्यां एक तरफ से क्रिस्पी फ्राइ हो जाएंगी तो इन्हें पलट कर फ्राइ करेंगे और यहां पर अब टिक्यों को परट लेते हैं तो अच्छा क्रिस्पी होने तक ह्ष्ड प्राई कर लेंगे और यहां पर हमारी सभी टिक बहुत ही क्रिस्पी सी फ्राई हो गए तो इनहें मैं निकाल लेती हूँ और बांकी सारी बचिवी टिकियां भी बिलकुल इसी तरीके त्यूंक तैयार करेंगे लिजे फ्रेंड यहां पर मैंने सबी को फ्राय कर लिया है बहुत ही बढ़ी आसे क्रिस्पी से मज़िदार से हमारे ये सनेक्स बनके तयार हुए है इसे धनिया की चटनी के साथ या फिर केचप के साथ या फिर किसी भी अपनी मन पसंद टीप के आएंगी और अच्छा लगने पर फार्मिले और फ्रेंस में शेयर करें मेरे साथ कमेंट करके शेयर करेंगे रेसेपी आपको कैसी लगी